सब्सक्राइब कीजिए autoxtreme को और बाइक्स और कार्स की लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाइए।
क्रूजिंग मार्केट में बहुत साल राज किया रॉयल एनफील्ड ने, बहुत सारी बाइक्स आई और गई, बट कोई कॉम्पीट नहीं कर पाई रॉयल एनफील्ड की क्रूजिंग बाइक से, जैसे कि क्लासिक 350। बट अब आती है jawa perak, जिसको देख के आप कह सकेंगे कि हाथी मत पालो चीता पालो। जावा ने लॉन्च किया jawa perak, जो कि डायरेक्ट कॉम्पीट करेगी क्लासिक 350 से। Hello everyone and welcome to autoxtreme. मैं हूं अमन और आज मैं बात करने वाला हूं नई jawa perak की। जावा ने jawa perak को लॉन्च किया है एक बॉबर और क्रूजर टाइप के लुक में, मतलब कि एक जो सिंगल सीट बाइक होती है उस लुक में, जिसमें हमें मैट ब्लैक कलर मिलता है और बीच में टैंक पे गोल्डन कलर से जावा लिखा हुआ है, जो कि इस बाइक को बहुत ज़बरदस्त एक जो क्लासिक क्रूजर है वैसी लुक देता है। Dual channel ABS, 6 speed gear box और फ्यूल इंजेक्शन जैसे एडवांस फीचर्स के साथ jawa perak बनती है एक कंप्लीट क्रूजर। जावा ने इस बाइक को लास्ट ईयर शोकेस किया था और अब ये बाइक शोरूम्स में आ चुकी है और इसकी डिलीवरीज भी जल्दी जनवरी से स्टार्ट होने वाली है। 1,95,000 के एक्स शोरूम प्राइस पे jawa perak showrooms में बुकिंग के लिए अवेलेबल है। इस वीडियो में मैं नई jawa perak के एक एक फीचर को कवर करने वाला हूं। मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि हमें इस बाइक में क्या खास मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं इसके पावर हाउस की, इसके इंजन की। jawa perak में हमें 334 सीसी का इंजन मिलता है जो कि 30 bhp provide करता है। ये जो रॉयल एनफील्ड वाली डुग डुग है वैसी साउंड नहीं देता, वैसी इसकी बोर टू स्ट्रोक रेशो नहीं है, बट उसके बाद भी जो इसकी साउंड है वो काफ़ी ज़बरदस्त आती है। उसके साथ ही 6 स्पीड गियर बॉक्स पे मिलता है, तो 6 गियर मिलने की वजह से क्रूजिंग और भी ज़बरदस्त होने वाली है। जो टॉप स्पीड होगी उसमें हम आराम से अच्छे से क्रूज कर पाएंगे। वाइब्रेशन लेवल कितना है वो मैं बिना टेस्ट राइड लिए आपको अभी नहीं बता सकता, बट ये है कि ऑयल कूल्ड इंजन है, माफ़ कीजिए लिक्विड कूल्ड इंजन है, तो उस वजह से जो इंजन की रिफाइनमेंट है वो बनी रहेगी हायर स्पीड्स पे भी। और इन सब चीज़ों के साथ जो इसका इंजन है वो BS6 compliant है। अब एक बार इस बाइक की एग्जॉस्ट साउंड सुनते हैं। पेराक में हमें फ्रंट में 100/90 का 18 इंच का टायर मिलता है, उसके साथ ही 280 mm की डिस्क प्लेट मिलती है, ड्यूअल चैनल ABS है इसमें। और जो Suspension है वो हमें इसमें टेलीस्कोपिक Suspension मिलता है फ्रंट में।
और जो रियर है इसका, उसमें हमें 240 mm की डिस्क प्लेट मिलती है और रियर में जो हमें टायर मिलता है वो 140 का मिलता है और वो 17 इंच का मिलता है। उसके साथ ही जो इसका रियर Suspension है उसमें हमें एक मोनोशॉक Suspension मिलता है। इसका जो रियर टायर है वो दिखने में भी काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है, उसके साथ ही काफ़ी चौड़ा है तो ट्रैक्शन भी बनी रहेगी और ड्यूअल चैनल ABS होने की वजह से सेफ्टी की भी प्रॉब्लम नहीं है। मतलब क्रूजिंग के लिए और राइडिंग के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनने वाली है jawa perak. 14 litre की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ ये बाइक आने वाली है और फ्यूल टैंक के बिल्कुल ऊपर लिखा हुआ है पेराक गोल्डन कलर में, उसके साथ ही गोल्डन कलर की दोनों तरफ लाइंस हैं। नई जावा में हमें एक सिंगल हैंडल बार मिलता है और उसके साथ ही जो रियर व्यू मिरर्स हैं वो लगाए गए हैं हैंडल के ऊपर ही, जो क्लच और थ्रोटल लीवर है उसके पास लगाए गए हैं। नई जावा की जो खास बात है वो है इसकी सिंगल सीट। हमें इसमें जो सीट मिलती है वो बस एक ही सीट मिलती है, सिंगल सीट मिलती है। वो बात अलग है कि जो एसेसरी मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्होंने इसकी नई सीट जो पिलियन सीट है उसको डिज़ाइन करना स्टार्ट भी कर दिया होगा। मीटर के मामले में हमें ये एक सेमी एनालॉग मीटर मिलता है जिसमें बीच में डिजिटल स्क्रीन है, वहाँ आप ओडोमीटर देख सकते हैं। उसके साथ ही जो पूरा मीटर है वो एनालॉग मीटर है, जैसा कि क्लासिक में आता है, जावा क्लासिक में, वैसा ही मीटर हमें इसमें मिलता है। सफिशिएंट डिटेल्स ये मीटर प्रोवाइड करके दे देता है एक ओल्ड स्कूल क्रूजर के लिए। jawa perak में जो हमें हेडलैम्प मिलता है वो पुराने वाली जावा से ही मिलता है, जो जावा क्लासिक है हमें वैसा ही इसमें भी हेडलैम्प मिलता है। उसके साथ ही जो खास चीज़ है वो है इसकी रियर लाइट। हमें इसकी रियर लाइट बिल्कुल सीट के पीछे मिलती है। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप autoxtreme पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करते टाइम बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आपके पास autoxtreme की लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस सबसे पहले आ जाएंगी। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।